नमस्कार, मार्केट टाइम्स टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं सुरेश मनचंदा। इन दिनों महाराष्ट्र में पशु चारे का संकट पैदा हो गया है, जिसके चलते सभी तरह के पशु आहार में तेजी देखने को मिल रही है। आपको बता दें कि पशु चारे का संकट इस कदर पैदा हो गया है कि इसमें प्रदेश के प्रशासन को अहम फैसले लेने पड़ रहे हैं। अकोला जिले की बात करें तो अकोला जिले में चारे की कमी को देखते हुए प्रशासन ने महत्वपूर्ण निर्णय लेते हुए जिले में उत्पादित चारा, मुर्गी फीड और टोटल मिक्स राशन को दूसरे जिलों में ले जाने पर प्रतिबंध लगा दिया है। यानी कि अकोला का पशु और मुर्गी दाना अकोला में ही रहेगा, ताकि समय से जिले में चारे के पैदा हुए संकट से निपटा जा सके। इसके साथ ही निर्देश दिया गया है कि जिले के बाहर के लोगों को चारे की नीलामी में हिस्सा लेने की अनुमति ना दी जाए। इस साल राज्य में कम बारिश होने से इसका सीधा असर राज्य के 40 तालुका पर पड़ा है। यहाँ के 1021 राजस्व मंडलों समेत नए 224 राजस्व मंडलों में सूखे जैसी स्थिति घोषित की गई है। इसमें से अकोला जिले में सबसे ज्यादा समस्या पैदा हुई है। यहाँ भी सूखे जैसे हालात घोषित कर दिए गए हैं। इसमें चारे की अधिक समस्या उत्पन्न होने की संभावना है। इसी महीने की शुरुआत में परभनी जिले की अगर हम बात करें तो वहां भी यही संकट देखने को मिला था और प्रशासन ने ऐसा ही फैसला लेते हुए चारा, मुर्गी फीड और मिक्स राशन के दूसरे जिलों में ले जाने पर प्रतिबंध लगा दिया था। और अब पशु चारे से हटकर पशुपालकों की निगाहें पशु आहार की तरफ हो गई हैं। इससे हर तरह के तिलहन खल, मसलन बिनौला खल, sarson की खली, सोया खली की मांग बढ़ी है और इसकी कीमतों में इजाफा देखने को मिल रहा है। हाल ही में पाँच से दस फीसदी का उछाल इनकी कीमतों में महाराष्ट्र की कुछ मंडियों में देखने को मिला। आपको बता दें कि आने वाले सालों में सोया मील की मांग में भी इजाफा देखने को मिल सकता है। मार्केट टाइम्स टीवी की एक रिपोर्ट के मुताबिक सोया मील का विश्व का बाजार, जो कि अभी फिलहाल 5,920 करोड़ डॉलर का है, वो अगले तीन से चार सालों में बढ़कर 9,420 करोड़ डॉलर का हो जाएगा, यानी लगभग दोगुना।
Bureau report, market times TV. Report पसंद आई हो तो निश्चित तौर के ऊपर हम यही आपसे निवेदन करेंगे कि आप इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, और आपको लहसुन से जुड़ी और दूसरी फसलों से जुड़ी ताजा जानकारी मार्केट टाइम्स टीवी के ऊपर मुहैया हो और आपको तुरंत उसकी इंफॉर्मेशन पहुंचे, नोटिफिकेशन पहुंचे, तो दिख रहे बेल बटन को भी आप दबाना ना भूलें।